VK News Uttar Pradesh Uttarakhand, सच का सारथी।
चुनावी समर है तो वादों की भरमार है। वो वादे पूरे हों या फिर ना हो ये अलग बात है, लेकिन फिलहाल दिल्ली के सीएम kejriwal साहब जनता को मुफ्त का लॉलीपॉप देकर चुनावों को जीतने की कोशिश में लगे हुए हैं। चुनाव से पहले आम आदमी पार्टी ने अपने वादों का पिटारा खोल दिया। यूपी की जनता को झूठ की घुट्टी पिलाने की कोशिश की गई। दिल्ली में kejriwal ने फ्री पानी और बिजली के वादे किए, लेकिन आज पूरी दिल्ली डूबी हुई है। kejriwal साहब सिर्फ विज्ञापनों में दिखाई पड़ते हैं और मनीष सिसोदिया साहब चुनावी समर में वादों की झड़ी लगाते हैं। मनीष सिसोदिया ने लखनऊ में भी फ्री बिजली पानी वाली चाल चली और जनता को लालच का लॉलीपॉप देने की कोशिश की। और अब kejriwal साहब जब उत्तराखंड पहुंचे, पैर जमाने की कोशिश कर ही रहे हैं, वहां भी उन्होंने फ्री बिजली का ऐलान कर दिया है। हल्द्वानी पहुंचे kejriwal ने फ्री की चाल वहां पर भी चल दी और सीएम ने ऐलान किया कि उत्तराखंड को भी फ्री बिजली दी जाएगी, साथ ही हर घर से एक व्यक्ति को सरकारी नौकरी भी दी जाएगी।
आज मैं 6 घोषणाएं कर रहा हूं। आम आदमी पार्टी की सरकार बनेगी तो उत्तराखंड के हर बेरोजगार युवा के लिए रोजगार मुहैया कराया जाएगा। ये पहली घोषणा है। दूसरी घोषणा, जब तक उस बेरोजगार युवा को रोजगार नहीं मिल जाता, हर परिवार से एक युवा को 5,000 रुपये महीना दिया जाएगा जब तक उसके लिए रोजगार मुहैया नहीं करा दिया जाता। इसको आप बेरोजगारी भत्ता कह लीजिए, जो मर्जी कह लीजिए। तीसरा, सरकार में और प्राइवेट में 80% नौकरियां उत्तराखंड के बच्चों के लिए रिजर्व की जाएंगी। चौथा, सरकार बनने के 6 महीने के अंदर 1 लाख सरकारी नौकरियां तैयार की जाएंगी। आप पूछेंगे कैसे होंगी? लगभग 50 से 60 हजार तो वैकेंसी हैं सरकार में अभी। और उसके बाद जैसे मैंने बताया, और आने वाले दिनों में मैं और कई बार आऊँगा, हम इतने स्कूल, अस्पताल, सड़कें, मोहल्ला क्लिनिक, हमने इतने सारे प्लान बना रखे हैं जो एक एक करके आपके साथ शेयर करेंगे। इन सबको मिला के इतनी नौकरियां पैदा होंगी, नई नौकरियां क्रिएट की जाएंगी सरकार के अंदर। तो लगभग 6 महीने के अंदर 1 लाख नौकरियां तैयार की जाएंगी सरकार में।
दिल्ली में अभी हमने एक एक्सपेरिमेंट किया था जो बेहद सक्सेसफुल रहा। हमने एक जॉब पोर्टल बनाया। हमने कहा भाई जो नौकरी देने वाले हैं वो इस पे अपनी सारी नौकरियां कर दो, और जो नौकरी लेने वाले हैं वो भी कर दो। कोरोना के वक्त में बहुत सारे लोग बेरोजगार हो गए थे। आपको जान के ताज्जुब होगा, 10 लाख नौकरियां इस जॉब पोर्टल पे आई थी। 10 लाख नौकरियां इस जॉब पोर्टल पे एडवर्टाइज हुई थी। ऐसा ही जॉब पोर्टल उत्तराखंड के बच्चों के लिए तैयार किया जाएगा, जहां पे नौकरी देने वाले और नौकरी लेने वाले आपस में मिल सकें। और मैं समझता हूं इसके अंदर बहुत बड़ी ताकत है। और छठा, एक अलग से मंत्रालय बनाया जाएगा, रोजगार और पलायन मामलों का मंत्रालय। उस मंत्रालय का काम होगा कि रोजगार के नए नए अवसर तैयार करना एक तरफ, और दूसरा युवाओं को पलायन करने से रोकने के लिए सभी उचित कदम उठाना, और तीसरा जो लोग उत्तराखंड छोड़ के चले गए हैं वो अगर वापस आना चाहते हैं, पलायन कर चुके हैं, वो वापस आना चाहते हैं, उनके लिए उचित कंडीशंस तैयार करना।
हालांकि इस दावे में कितनी सच्चाई है ये तो जनता जानती है। दिल्ली की हालात देखकर सब कुछ साफ है। Bureau report, VK news.
ये है ड्रीम मीडिया नेटवर्क और आप देख रहे हैं देश का पहला 24/7 डिजिटल न्यूज।